जिनोंने राम का विरोध किया, वो सब सत्ता से बाहर हैं, जिनोंने राम की भक्ति का संकल्प लिया, आज वो सत्ता में हैं, देश उनके नेत्रित में दिन दुगनी राजचोगनी तरकी करेगा, यह विश्वास जन जन में जागरित हुआ है, और यह विश्वास फले फुले इसकी शुभकामना करते हैं राहुल ने ये घोशना की थी कि मैं लिख कर देता हूँ कि चार तारीकों देश के प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी नहीं होंगे देश का वातवर्ण इस समय में बहुत सपष्ट है जिनोंने राम का विरोध किया वो सब सत्ता से बाहर है जिनोंने राम की भक्ति का संकल्प लिया आज वो सत्ता में है और तीसरी बार की सरकार शिरी नरेंदर मोदी के नेत्रित्व में बन गई है देश उनके नेत्रित्व में दिन दुगनी राजचोगनी तरक्की करेगा यह विश्वास जन जन में जागरित हुआ है और यह विश्वास फले फुले इसके शुभ कामना करते है ऐसा है कि पूजनिया सरसंग चालग जी के ब्यान पर और देश के अंदर संग की यह रीप है कि यह उस पर कोई टिपने नहीं की जाती मैंने तो इसलिए कहा कि राहूल ने यह घोषना की थी कि मैं लिख कर देता हूँ कि चार तारीकों देश के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी नहीं होंगे केजरीवाल ने कहा था कि मैं लिख कर देता हूँ इतना आकड़ा जो है इंडी एलाइंस का आएगा तो उनकी घोषना है है पोलिटिकल स्टाइल की अब इसको आप जो भी शब्द देना चाहे दे सकते हैं मेरा इतना ही कहना है कि देश अगे बढ़ चुका है इससे और वह अपनी नई मंजिल और नए आयाम को और नए नेत्रित्व के साथ देखना चाहता है और भगवान ने यह है श्री नरेंदर मोधी बीजेपी एंडिये को सुवसर दिया है कि वह इस देश को तेजगती से आगे बढ़ाएं नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखे रहिए योस 24